दो दिनों के बाद है महाशिवरात्रि और शिवरात्रि के अवसर पर बहुत सारे लोग उपवास रखते हैं। तो आज हम ऐसा कुछ बनाएंगे जिसे आप उपवास में खा सको और वो बहुत ही टेस्टी हो। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो आज हम बनाएंगे शकरकंद के चिप्स। तो ये बनाना बहुत ही ईजी है, फटाफट से बन जाते हैं और बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो यहाँ पे मैंने शकरकंद ले लिए हैं, आपको जितनी क्वांटिटी में बनाना है उतना आप ले सकते हो। तो फ़िलहाल अभी मैंने 250 ग्राम जितने शकरकंद लिए हैं और उन्हें छील लिया है। तो इस तरह शकरकंद को अच्छे से छील लेना है। उसके ऊपर बहुत सारी मिट्टी होती है तो कहीं से भी रहना नहीं चाहिए, बराबर से उसे छील लेंगे। चलिए शकरकंद को मैंने छील लिया है और अब इसे कट कर लेते हैं। तो इसे कट करने में थोड़ा सा ध्यान रखना है, इसके हमें चिप्स बनाने हैं लेकिन एकदम पतले नहीं बनाएंगे, बहुत पतले बनाएंगे तो शकरकंद हमारे टूट सकते हैं, मतलब कि चिप्स हमारे टूट जाएंगे। तो इस तरह मीडियम साइज़ का हमें उसे काट लेना है, बहुत पतला नहीं काटेंगे और बहुत मोटा भी नहीं काटेंगे। और एक बात का हमें यहाँ पे ध्यान रखना होगा कि सारे शकरकंद को हमें इक्वल साइज़ में कट करना है, तभी जाके हमारे चिप्स एकदम परफेक्ट बनेंगे। शकरकंद को मैंने कट कर लिया है और अब उसे धो लेते हैं। तो इसे अच्छे से धोना भी बहुत ज़रूरी है, तो इसे प्रॉपर दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लें। चलिए शकरकंद भी वॉश हो चुके हैं और अब ले लेते हैं एक बर्तन में थोड़ा सा पानी। एक से डेढ़ गिलास यहाँ पे मैंने पानी लिया है और अब इसके अंदर डाल दूंगी मैं नमक। नमक यहाँ पे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हो। यहाँ पे मैंने एक से डेढ़ चम्मच जितना नमक लिया है। चलिए अब पानी को उबलने के लिए छोड़ देते हैं। तो इसके ऊपर मैंने ढक्कन लगा दिया है ताकि पानी जल्दी से बॉईल हो जाए। पानी में अच्छा खासा उबाल आ जाए तभी इसके अंदर शकरकंद को ऐड करेंगे। तो सारे शकरकंद को मैंने इसके अंदर डाल दिया है और ढक्कन लगा दिया है। ढक्कन को थोड़ा सा खुला रखेंगे ताकि इसमें उबाल आए तो सब कुछ बाहर ना आ जाए। इसको हमें दो से तीन मिनट ही बॉईल करना है, ज़्यादा नहीं करेंगे। अगर ज़्यादा बॉईल करेंगे तो शकरकंद टूट सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने शकरकंद को तीन मिनट के लिए बॉईल किया है और एक किचन टाल पे निकाल लिया है और उसे अच्छे से फैला लेंगे। ऐसा करने से एक्सेस वाटर सोख हो जाएगा और शकरकंद अच्छे से ड्राई हो जाएंगे। तो ये देखिए इस तरह का शकरकंद हमारा होना चाहिए। इसे इस तरह दबाएं तो टूटना नहीं चाहिए। चलिए अब उसे सूखने के लिए छोड़ देते हैं दो से तीन मिनट के लिए। शकरकंद सूख रहे हैं तब तक एक कढ़ाई में निकाल लेते हैं थोड़ा सा तेल, क्योंकि हमें इसे फ्राई करना है। तो यहाँ पे कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा तेल निकाल लिया है और उसे मीडियम फ्लेम पे मैंने गरम करने के लिए छोड़ दिया है। तेल गरम होगा तब तक शकरकंद भी अच्छे से सूख जाएंगे। तो ये देखिए तेल भी गरम हो चुका है और शकरकंद भी अच्छे से सूख गए हैं। तो इसे फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पे हमें इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे फ्राई करना है। तो पहले हमें इसे एक से दो मिनट के लिए फ्राई करना है और उसे निकाल लेना है। तो ये देखिए एक से दो मिनट हो चुके हैं और अब इसे हम निकाल लेंगे। इसे एकदम नहीं पकाएंगे, मतलब कि एकदम फ्राई नहीं करेंगे, हमें इसे दोबारा भी फ्राई करना है। तो एक से दो मिनट के बाद इसे निकाल लेना है और उसे ठंडा होने देना है। शकरकंद एकदम ठंडे हो जाए तो उसे हमें फिर से फ्राई करना है।
तो ये देखिए, शकरकंद एकदम ठंडे हो चुके हैं। हाथ में उसे पकड़े तो गर्म नहीं लगने चाहिए। और अब उसे मीडियम फ्लेम पे हम फ्राई कर देंगे। यहाँ पे हमें मीडियम फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन होने तक शकरकंद को फ्राई करना है। तो इस तरह करने से शकरकंद एकदम क्रिस्पी बनते हैं और बहुत ही टेस्टी लगते हैं। दो से तीन मिनट में ये गोल्डन ब्राउन हो जाएँगे। और ये देखिए, हमने उसे अच्छे से फ्राई कर लिया है और उसका कलर कितना बढ़िया आया है। और अब इसे निकाल लेना है एक बाउल में। और अब इसके ऊपर डाल देंगे थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। शकरकंद मीठे होते हैं तो चाट मसाला डालने से उसकी स्वीटनेस बैलेंस हो जाएगी। तो चलिए अब उसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए, शकरकंद के चिप्स एकदम रेडी है। टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो इस शिवरात्रि ये वाली रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। तो जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय। जय श्री कृष्ण।